Hello friends, welcome back to my channel. मैं स्मिता। आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ।
क्लीनिंग की कुछ टिप्स जो कि किचन में जो हमारे बर्तन होते हैं उनको हमेशा आप नया सा कैसे रख सकते हैं उसके लिए काम आ सकती हैं। साथ ही कई बार हमारे बर्तन जल जाते हैं तो उनको बिना स्क्रैचेस के किस तरह से आप क्लीन कर सकते हो, यही इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। किचन में कई बार हमारे बर्तन जल जाते हैं, कई बार हल्की सी सब्जी नीचे लग जाती है और आज मेरे साथ जो हुआ वो ये कि मैं चावल रखकर भूल गई और ये सारा नीचे से चावल मेरा जल गया है। तो सबसे पहले तो यही करेंगे कि जो भी बर्तन आपका जला है उसमें से जितना भी खाना है वो निकाल दें और उसके बाद इसको पूरा अच्छे से पानी से भरकर इस तरह से सोक करने रख दें। इससे आपको पता चल जाएगा कि आपका दाग जो है या जो जला है वो कितना हार्ड है। मैंने पूरी रात इसको छोड़ दिया था और मॉर्निंग में मैं इसे चेक कर रही हूँ तो ये बहुत ही बुरी तरह जला हुआ पतीला है। तो ये ऐसे दाग नहीं निकलेंगे, अगर इसको रगड़ने लगे तो बहुत सारे स्क्रैचेस आ जाएंगे। तो उसके लिए यहाँ पे क्या किया है मैंने, एक गिलास डाला है पानी ताकि जो भी दाग वाला जगह है वो अच्छे से इससे कवर हो जाए। इसके साथ ही इसमें एक चम्मच मैंने डाला है डिटर्जेंट पाउडर जो कि हम कपड़े धोने के लिए यूज़ करते हैं, और उसमें डाला है ऊपर से दो चम्मच vinegar. इसको हमें अच्छे से बॉईल होने देना है। इसमें पहले आप इसको एक बॉईल आने दें, फिर इसको धीमी आंच पर ऐसे ही पकने दें ताकि जो हमारी गंदगी है जो जम गई है अच्छे से पतीले पे वो लूज़ हो जाए। और उसके बाद आप देखिए पानी का कलर कितना डार्क हो गया है। इस मेथड से आपका पूरा जो दाग है वो गायब नहीं होने वाला है, बट यस वो उसको लूज़ करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। तो इसी तरह से मैंने इसे पाँच से दस मिनट के लिए अच्छे से खौला लिया है और अब मैंने गैस को कर दिया है बंद। और अब गरम-गरम में ही इसको हम चेक कर लेंगे। तो ये मैंने इसका जो पानी है वो एक अलग बर्तन में निकाल दिया ताकि उसका यूज़ हम क्लीनिंग में कर पाएँ। तो बस अब यहाँ पर आप देखिए ये पतीले में दाग अभी भी एज it is है, तो इसको हम एक स्पून की हल-, हेल्प से हल्का सा स्क्रैप कर देंगे। इसमें से मैंने जितना भी खाना था वो निकाल दिया है। कई बार खाना भी जल जाता है तो उसके लिए जितना भी एक्स्ट्रा इस तरह से खाना उसमें है उसको स्पून की हेल्प से आप निकाल लें और उसके बाद किसी भी स्क्रबर से इसको हल्का हल्का रगड़ेंगे। रगड़ने से आपको पता चल जाएगा कि ये निकल रहा है कि नहीं। जैसे यहाँ पर मेरे केस में ऊपर की लेयर तो इसकी काफ़ी लूज़ हो गई और काफ़ी हद तक निकल भी चुका है, बट नीचे ये काफ़ी ज़्यादा जला हुआ है, तो इसको हम ज़्यादा स्क्रब ना करें। उसके लिए मैंने यहाँ पर baking soda डाला है, उसके बाद इसमें थोड़ा सा vinegar डाला है। अब देखिए यहाँ पे ये रिएक्शन होने लगा है। इसको आप अगर आपके पास टाइम है तो इसको एज it is छोड़ सकते हैं आप एक दो घंटे के लिए। इसके बाद इसको आप आराम से स्क्रब कर सकते हैं, बट मैं इसको इंस्टेंटली कर रही हूँ तो इसको मैं चढ़ा दूँगी गैस पर और गैस पर इसको हम ऐसे ही बॉईल आने देंगे। और जब तक ये सारा जो हमारा लिक्विड है वो इसमें से गायब नहीं हो जाता, तब तक इसको इसी तरह से बॉईल करेंगे। हल्की आंच पे कीजिएगा, कई बार ऐसा ना हो कि आप ये जो मिक्सचर हमने डाला है इसी को इसमें बर्न कर लें तो उसके भी दाग आ सकते हैं। तो उसके लिए यहाँ पर हल्की आंच पर इसको हल्का हल्का सा मैं बॉईल कर रही हूँ। इनकेस आपको लगे कि विनेगर इसमें नहीं है, अब कम हो गया है, तो आप इसमें थोड़ा सा विनेगर डाल सकते हैं या थोड़ा सा पानी भी ऐड करके इसको इस तरह से कुक कर सकते हैं। इसके बाद आप देखेंगे दाग काफ़ी लूज़ हो जाते हैं, काफ़ी ज़्यादा जो दाग हैं वो ढीले पड़ जाएंगे। उसके बाद हल्का सा ही आपको स्क्रब करने की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा और vinegar डाला है क्योंकि मुझे लग रहा था कि दाग अभी भी हैं इसके नीचे। तो ये देखिए इस तरह से बीच में से ये सेंटर से थोड़ा बहुत साफ़ हो गया है और दाग इसमें अभी भी हैं। बस इसके बाद इसी लिक्विड के साथ हल्का सा इसको ठंडा होने दीजिएगा, अदरवाइज़ हाथों पे लगेगा ये। इसके बाद आप ले लिए स्टील का जूना और बर्तन के नीचे भी कोई कपड़ा रख दीजिए ताकि बहुत ज़्यादा हिले नहीं। और उसके बाद उसको राउंड राउंड करके ही इस तरह से स्क्रब करेंगे। बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको, जस्ट आप गोल गोल घुमाते रहिए एक ही डायरेक्शन में, तो आप देखेंगे कि ये जितना भी दाग है ना ये सब निकलता चला जाएगा। अगर आप बहुत ज़्यादा जोर करके इसको रगड़ेंगे तो फिर स्क्रैचेज आ सकते हैं, बट जैसे मैंने आपको बताया कि हल्का हल्का राउंड राउंड आप इसको करते जाइए, सारे दाग निकल जाएंगे। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ उसको क्लीन करके। तो फर्स्ट राउंड में इस तरह से ये आपका क्लीन हो जाएगा, बट जो जला हुआ बर्तन होता है ना उसमें कुछ काले स्टेन भी आ जाते हैं नीचे बर्तन में। तो इन दागों को भी आप इसी स्टेज पर क्लीन करने का ट्राई करें, क्योंकि अगर आप इनको ऐसे ही छोड़ देंगे और दोबारा इसमें कुकिंग करेंगे ना तो ये दाग और भी ज़्यादा बढ़कर आ जाते हैं, यानी कि वो और ज़्यादा डार्क होने लगते हैं। अभी तो नहीं दिखते वो, हल्के लाइट हल्का सा आपको ब्राउनिश शेड दिखेगा, बट जब आप इसको कुकिंग के लिए यूज़ करेंगे तो ये काफ़ी ज़्यादा उभर कर आते हैं। साथ ही अंदर से जला है तो पतीला बाहर से भी काफ़ी अच्छा जल जाता है। ये देखिए आप येलो येलो दाग हो गया है। इसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ मिस्टर मसल का ये किचन क्लीनर। ये काफ़ी अच्छे से इसके ऊपर काम करता है। तो इसको बस मैंने स्प्रे कर दिया है, आप चाहे तो छोड़ दें थोड़ी देर और उसके बाद उसको स्क्रब कर लेंगे। तो यहाँ पे साइड में आपने देखा ब्राउन कलर काफ़ी अच्छा इसमें आ गया था, तो वो सारा गायब हो जाता है। अंदर भी जो हल्का सा ब्राउनिश कलर इसका आ गया है उसको हटाने के लिए भी ये मिस्टर मसल काफ़ी अच्छे से काम करता है। तो ये मैं ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास ये नहीं है इनकेस तो आप क्या करें, थोड़ा सा vinegar ले लें और सॉल्ट ले लें, उसकी हेल्प से आप इसको रब कर सकते हैं। तो बहुत ही ईजिली ये दाग भी आपके चले जाएंगे। और ये देखिए हमारा बर्तन बिल्कुल नए जैसा हो गया है। नया नहीं कहूँगी, मतलब जैसे आपका पहले था, जैसे आपने यूज़ करने के लिए इसको रखा था वैसा ही हो गया है बिना किसी स्क्रैचेस के। तो ये देखिए पतीला बिल्कुल क्लीन है, आप भी इसको ट्राई कर सकते हैं। नेक्स्ट जो प्रॉब्लम किचन में आती है वो आती है नॉन स्टिक कुकवेयर के नीचे जो इस तरह का इंडक्शन बेस होता है, ये बिल्कुल बर्न हो के ब्राउन, ब्लैक और फिर डिफरेंट कलर का हो जाता है। आप देखकर अंदाज़ा लगा ही सकते हैं। तो ऊपर से तो ये बिल्कुल क्लीन है, रेगुलर बेसिस पे क्लीन होता है, नीचे से भी होता है, बट इसको एक्स्ट्रा मेहनत की ज़रूरत पड़ती है बीच बीच में, तभी ये नया सा रह पाता है। इसके लिए यहाँ पर मैं क्या कर रही हूँ, यहाँ पर मैंने डाला है baking soda, जो खाने वाला सोडा है, उसमें थोड़ा थोड़ा करके vinegar डालेंगे और इसका एक पेस्ट लाइक मिक्सचर बनाएंगे और इस पेस्ट को हम पूरे बैक पर इस तरह से फैला देंगे जहाँ पर कि ये सारा काला है। तो ये Pan इस तरह से रखते हैं नीचे तो ये सारा जो लिक्विड है वो नीचे आ जाता है, तो उसके नीचे मैंने एक ढक्कन लगा दिया है ताकि ये स्ट्रेट रहे और जो सोल्यूशन हमने बनाया है ये इसके ऊपर काफ़ी देर तक टिका रहे। यहाँ पर आप, आपको गाढ़ा सा घोल बनाना है, तो अगर baking soda की ज़रूरत और लगे तो आप और डाल सकते हैं। तो इस तरह से आप अलग से भी एक मिक्सचर बना के फिर इसके ऊपर लगा सकते हैं, या जैसे मैंने इसी के ऊपर ये दोनों मिक्सचर मिक्स किए हैं उस तरह से कर सकते हैं। इसके बाद इसके ऊपर मैंने लगा दिया है टिश्यू पेपर और अब ऊपर से स्प्रे करने के लिए आप vinegar का भी यूज़ कर सकते हैं। vinegar को बॉटल में फिल करके इस तरह से स्प्रे कर दें। इस तरह से कोई भी किचन क्लीनिंग सोल्यूशन आप ऊपर से स्प्रे कर दें, उसमें भी इसी तरह का सिट्रिक एसिड या vinegar का ही पार्ट होता है। और ये टिश्यू पेपर लगाने से होता क्या है कि ये एक जगह टिका रहता है और इस तरह से इसको काफ़ी अच्छा टाइम मिल जाता है इस दाग को हटाने के लिए। तो यहाँ पर मैंने इसको रख दिया था 20 से 25 मिनट के लिए, पर आप इसको लंबा भी रख सकते हैं। और 20 से 25 मिनट में हुआ क्या है कि जो आप बीच बीच में देख रहे हैं ना कुछ कुछ जगह जो बिल्कुल प्लेन थी वो तो एकदम क्लीन हो गई है, बट इसमें आप देख रहे हैं छोटे छोटे से गोले बने हुए हैं इस तरह से इंडक्शन बेस होने की वजह से। तो इनको क्लीन करने के लिए स्क्रबिंग करनी पड़ेगी। अगर कोई सरफेस प्लेन है तो वो बहुत ही ईजीली आप इस सोल्यूशन को लगाकर छोड़ दें और इसको चाहे आप रात भर इस तरह से छोड़ के रख सकते हैं। मॉर्निंग में आपको पूरा सरफेस अपना क्लीन दिखेगा। बट यहाँ पर जो ये डिज़ाइन है इसकी वजह से इसमें सारी गंदगी फंस गई है और इसकी वजह से ही ये रेगुलर बेसिस पे क्लीन नहीं हो पाता था। तो बस इस सोल्यूशन के साथ ही हम इसको स्क्रब करेंगे। बीच बीच में vinegar या फिर जो किचन क्लीनिंग सोल्यूशन आपके घर पर है, जैसे मेरे पास मिस्टर मसल का है तो मैं इसको बीच बीच में स्प्रे करूँगी। और अब यहाँ पर हमें ज़रूरत पड़ेगी ये जो मेटल वूल आता है उसकी, तो इससे स्क्रब करने से ये बहुत ही ईजीली साफ़ हो जाता है। आप यहाँ पर विजिबल रिजल्ट देख पा रहे होंगे। तो बस यहाँ पर यह है कि इस तरह से सोल्यूशन लगाने से वो थोड़े से दाग लूज़ हो जाते हैं और आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। जस्ट आपको थोड़ा सा रब करना है और ये दाग निकलते चले जाएंगे। थोड़ी सी टाइम ज़रूर लगेगा इसमें, बट मेहनत बहुत ज़्यादा नहीं लगने वाली है। तो यहाँ पर जो ये मैंने टिश्यू पेपर डाला था इसके ऊपर, इसमें काफ़ी सारा vinegar और वो सोल्यूशन है, तो इससे भी मैं बीच बीच में रब कर रही हूँ। साथ ही कभी स्क्रबर से, कभी स्टील वूल से, इसी तरह से मिक्स करके मैंने इसको पूरा क्लीन किया है। पाँच से दस मिनट ज़रूर आपके लग जाएंगे इसको क्लीन करने में। उसके बाद आप देखिए कितना डिफरेंट इसका कलर हो गया है, एकदम ये येलो और ब्लैक सा ही हो गया था लास्ट में। तो बस इस तरह से आप भी अपने नॉन स्टिक या फिर स्टील के कुकवेयर को क्लीन कर सकते हैं, बहुत ही अच्छे रिजल्ट आते हैं।
उम्मीद करती हूँ आज का ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा और आपकी जो परेशानी किचन में आती हैं उनको सॉल्व करने में आपकी मदद करेगा। क्लीनिंग से रिलेटेड काफ़ी सारे वीडियो हैं मेरे चैनल पर, उनका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी। तो आज के लिए बस इतना ही, मैं मिलती हूँ आपसे किसी और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय।